Welcome all of you. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे। हाजिर हूँ फिफ्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग राउंड या आसपास के चैप्टर नंबर 17 के पार्ट थ्री के साथ। बच्चों, इस चैप्टर के पिछले टू पार्ट्स में हमने जाना था उस न्यूज़ के बारे में जो इंडियन एक्सप्रेस में छपी थी। हमने जाना था कि किस तरह से गर्ल्स को खेलने के लिए अलाउड नहीं किया जाता था। मुंबई के नागपाड़ा बास्केटबॉल एसोसिएशन की लड़कियों से बातचीत के कुछ अंश हमने जाने थे, जिसमें लड़कियों ने बताया कि जब उन्होंने खेलने की शुरुआत की थी तब क्या-क्या हुआ था, खेलने के लिए कैसे परमिशन मिली या अलाउड किया गया। अफसाना ने अपनी टीम के बारे में बताया था। इस पार्ट में टीम के बारे में अन्य बातें जानेंगे। ये बातें जानने के लिए आप अपनी फिफ्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग राउंड का पेज नंबर 157 ओपन करें या इस पेज को आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। अनदर गर्ल, दूसरी लड़की, yes we really work hard, हाँ बहुत मेहनत करते हैं हम। Sir is also very strict, हमारे सर बहुत सख्त हैं। We first jog together and then do our exercise, हम साथ मिलकर पहले दौड़ लगाते हैं फिर कसरत करते हैं। Sir teach us how to play the game well. We practice how to keep the ball with us, to dodge the players of the other team, how to throw the ball in the basket, to score a goal, to pass the ball well and to run fast on court. Sir हमें अच्छा खेलना सिखाते हैं। बॉल को कैसे अपने पास टिकाए रखना है, दूसरी टीम के खिलाड़ियों को छकाना है, बास्केट में बॉल कैसे डालना है, एक दूसरे को बॉल कैसे कैसे देना चाहिए, दौड़ लगाना, गोल करना, इन सब की प्रैक्टिस करवाते हैं। तो बच्चों, अब आपको ये पता चल गया होगा कि बास्केटबॉल खेलने के लिए क्या-क्या करना होता है। Afreen, sir says while playing don't think you are girls, play like a player. Afreen, sir कहते हैं तुम यह सोचकर मत खेलो कि तुम लड़कियां हो, एक खिलाड़ी की तरह खेलो। Keep playing even if you get a little injured.
अगर कभी छोटी मोटी चोट लगे तो भी खेलते रहो। We support each other and say come on get up you will be fine. हम एक दूसरे को सहारा देते हैं, कह देते हैं चल उठ, कुछ नहीं हुआ। A lot. अब हमारा खेल भी बहुत अच्छा हो गया है। Everyone says that we play as well as the boys team. सब कहते हैं हमारा खेल भी लड़कों की टीम की तरह हो रहा है। One girl we also play with boys team. एक लड़की हम लड़कों की टीम के साथ भी खेलते हैं।
We want them to play with us as equals. तब हम चाहते हैं कि लड़के भी हमें खिलाड़ियों की नज़र से देखें।
They should not be lenient because we are girls. हम लड़कियां हैं इसलिए हमें कोई छूट ना मिले। Sometimes we get angry when the boys imitate us. कभी कभी लड़के हमारे खेल की नकल करते हैं तब हमें गुस्सा आता है। But we take it as a challenge and correct our mistakes. पर हम उसे एक चैलेंज की तरह लेकर अपनी गलतियां सुधारते हैं। If the boys try to cheat we scold them. अगर लड़के चीटिंग करते हैं तो हम उन्हें डांट भी देते हैं। Do girls and boys play different types of games in your school or neighbourhood? क्या तुम्हारे इलाके या स्कूल में लड़के और लड़कियां अलग अलग तरह के खेल खेलते हैं? If yes then which games do the boys play and which do the girls? अगर हाँ तो लड़के क्या खेलते हैं और लड़कियां क्या खेलती हैं? बच्चों, आप अपना एक्सपीरियंस यहाँ लिख सकते हैं, पर आजकल कोई डिफरेंस नहीं रह गया है, लड़के और लड़कियां सभी गेम्स खेलती हैं। Do you think that there is any difference between the games and the way they are played by boys and girls? तुम क्या सोचते हो कि लड़के लड़कियों के खेल और खेलने के तरीकों में कोई अंतर होता है? तो बच्चों, आपको क्या लगता है कि इनमें कुछ अंतर होता है? क्या गेम्स एक जैसी नहीं होती? आपने देखा है कि लड़के और लड़कियां एक जैसी गेम्स खेलते हैं।
Should the games for boys and the girls be different? What do you think? तुम्हें क्या लगता है, लड़के लड़कियों के खेलों में अंतर करना चाहिए या नहीं? बॉयज़ एंड गर्ल्स की गेम्स में कोई भी अंतर नहीं करना चाहिए। We said, tell us more about your team. हमने कहा अपनी टीम के बारे में और बताओ। वन गर्ल, एक लड़की। Our team is very special. हमारी टीम बहुत खास है। Our team is united. हमारी टीम में एकता है। Even if we quarrel we quickly make up and forget about it. झगड़ा हो जाए तो जल्दी ही सुलझा लेते हैं, जल्दी ही भूल भी जाते हैं। Here we have learned how to stay and play together.
साथ में मिलकर रहना हमने यहाँ सीखा।
Some of the girls from our team got a chance to play as part of the Mumbai team. हमारी टीम में से कुछ लड़कियों को मुंबई शहर की तरफ से खेलने का मौका मिला। The match was at Solapur. यह मैच शोलापुर में हुआ था। Zareen, when we went to Solapur we found that the team had girls from different parts of the state. जब हम मैच खेलने शोलापुर गए तो उस टीम की बाकी लड़कियां अलग-अलग जगहों से आई थीं। They did not talk to us nicely and treated us like juniors. वे हमसे ठीक से बात भी नहीं करती थीं, हमसे जूनियर की तरह बर्ताव करती थीं। They would not even give us a chance to play properly. हमें बराबर खेलने का मौका भी नहीं देती थीं। We felt very bad. There was no cooperation at all in that team. हमें बहुत बुरा लगता था, उस टीम में आपसी सहयोग बिल्कुल भी नहीं था। During the match I threw the ball to one of the team members but she could not catch it. Match के दौरान जब मैंने बॉल को टीम की एक लड़की की तरफ फेंका तो वो ठीक से पकड़ नहीं पाई। In turn she started scolding me Blaming me for the mistake. फिर मुझे ही डांटने लगी कि मेरी ही गलती है। In all this misunderstanding we lost the match. ऐसी ही गलतफहमी में हम वो मैच हार गए। But this never happens in our team. मगर हमारी अपनी टीम में ऐसा नहीं होता है। If we do miss a basket because of someone's mistake, we do not get angry.
अगर खेल में दूसरे की गलती के कारण गोल ना बना पाएँ तो भी हम चिढ़ते नहीं।
बच्चों, इससे आगे की जानकारी अगले पार्ट में। Thanks a lot.